पंजाब पुलिस के शिकंजे में आया अमृतपाल, पंजाब को आतंक की आग में झोंकने की प्लानिंग कर रहा था खालिस्तानी समर्थक। अडानी मामले में जेपीसी की मांग पर फिर बोले पवार, कहा जेपीसी सॉल्यूशन नहीं, फिर दूँगा विपक्ष का साथ। दिल्ली के जंतर मंतर पर फिर लगा पहलवानों का जमावड़ा, इस बार सरकार पर धोखाधड़ी का आरोप, कैमरे के सामने रोई महिला पहलवान। चीन की हरकतों पर सीमा पर तनाव, भारत चीन के बीच पाँच महीने बाद फिर हुई बैठक, भारत की चीन को दो टूक। नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar, मैं हूँ आपके साथ रागिनी सिंह। रुक करते हैं दिन भर की बड़ी खबरों की ओर। अडानी मामले को लेकर लगातार विपक्ष की तरफ से जेपीसी की मांग की जा रही है, लेकिन इस पर एनसीपी प्रमुख शरद पवार की राय अलग है। उन्होंने रविवार को एक बार फिर से दोहराया कि अडानी मामले में जेपीसी जांच की मांग सही फैसला नहीं है। इससे पहले उन्होंने अप्रैल के शुरुआती हफ्ते में जब ऐसी बात कही थी तो इससे विपक्षी एकता को करारा झटका पहुँचा था। अम्ब्रेला Politics की भविष्य के बीच शरद पवार के अलग बयान पर सियासी सवाल उठ रहे थे, तो वहीं एक बार फिर शरद पवार ने अडानी मामले में कहा कि जेपीसी सॉल्यूशन नहीं है। उन्होंने कहा इक्कीस लोगों की समिति में पंद्रह लोग भाजपा के होंगे और छह विपक्ष के, और जेपीसी का अध्यक्ष भी उनका ही होगा। ऐसे में जेपीसी से बेहतर है सुप्रीम कोर्ट की कमेटी होगी, लेकिन विपक्ष अगर जेपीसी की मांग कर रहा है तो मैं उनका विरोध भी नहीं करूंगा, साथ रहूंगा। पिछले छत्तीस दिन से फरार चल रहा खालिस्तानी समर्थक अमृतपाल सिकंजे में आ चुका है। पंजाब की मोगा पुलिस ने उसे मोगा के रोड़े गांव से गिरफ्तार किया, जहां वो कई दिनों से एक गुरुद्वारे में छिपा बैठा था। दिलचस्प बात यह है कि जिस गांव से अमृतपाल को दबोचा गया वो गांव खालिस्तानी आतंकी भिंडरावाला का है। वहीं जानकार बताते हैं कि अमृतपाल ने जानबूझकर किसी प्लानिंग के तहत ये गिरफ्तारी की थी। पंजाब में आतंक की जड़ें फैलाने वाले अमृतपाल पर हुए खुलासे में पता चला कि उसे विदेशों से आतंक फैलाने के लिए फंडिंग की जा रही थी। साथ ही पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई की तरफ से आधुनिक हथियारों की ट्रेनिंग दी गई है। इसके बाद दुबई के रास्ते उसे भारत भेजा गया था। पंजाब में रहकर वो आनंदपुर खालसा फौज तैयार कर रहा था। साथ ही नशा मुक्ति के नाम युवाओं को मानव बनाने की भी तैयारी कर रहा था। दिल्ली के जंतर मंतर एक बार फिर से देश के सितारों से भर गया है। इससे पहले जनवरी महीने में पहलवानों ने bjp सांसद के खिलाफ मोर्चा खोला था, जहां कुश्ती संघ के अध्यक्ष और गोंडा के कैसरगंज से सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। महिला पहलवानों की तरफ से यौन शोषण जैसे आरोप के बाद सरकार की तरफ से जांच टीम बनाकर एक महीने में कार्रवाई करने का भरोसा दिया गया था। इस घटना को तीन महीने बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक रिपोर्ट सार्वजनिक, सार्वजनिक नहीं की गई है। इसी बात को लेकर देश के पहलवानों ने एक बार फिर सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है।
जंतर मंतर पर धरना देने के लिए फिर से एक बार सभी पहलवान इकट्ठे हुए हैं। जंतर मंतर पहुँची महिला पहलवान साक्षी मलिक और विनेश फोगाट रो पड़ी।
And the next news.
सरहद पर चीन की हरकतों के चलते बने तनाव के बीच दोनों देशों ने एक बार फिर अहम बैठक की। तीन साल पुराने सैन्य गतिरोध को हल करने के लिए भारत और चीन के बीच रविवार को पूर्वी लद्दाख सेक्टर के चुशूल मोल्दो में कोर्स कमांडर की स्तर बैठक की। अठारहवें दौरे की इस वार्ता में सीमा पर टकराव के अनसुलझे मसलों को हल करने के लिए अहम बातचीत की गई। डिफेंस सूत्रों के मुताबिक भारत की तरफ से fire and fury corps commander lieutenant general Rashim Bali और चीन की तरफ से उनके समकक्ष अफसर ने पूर्वी लद्दाख सेक्टर पर बैठक की। बता दें कि ये बैठक पांच महीनों के बाद फिर से हुई है। इससे पहले ये बैठक दिसंबर 2022 में हुई थी। ये बैठक ऐसे वक्त में हुई है जब दोनों ही देश में अपनी अपनी तरफ निर्माण कार्यों को तेज करने में लगे हुए हैं। इस बैठक में भारत ने देपसांग प्लेन्स, देमचोक और दोनों तरफ से सैनिकों की वापसी का मुद्दा उठाया है।
Next news anchor.
यूपी में माफियाओं को मिट्टी में मिलाया जा रहा है, तो वहीं अब बिहार में मिट्टी पॉलिटिक्स जोर पकड़ रही है। बिहार में भी मिट्टी में मिलाने की बात आई तो इस पर सियासी रार शुरू हो गई है। दरअसल बिहार bjp अध्यक्ष सम्राट चौधरी के मिट्टी में मिला देंगे वाले बयान ने बयान दिया था, जिस पर बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने पलटवार किया। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि जो इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करता है वो बुद्धिहीन है। उन्होंने कहा कोई किसी को रोका नहीं रहा है, वो जो करना चाहे वो कर सकते हैं। इस दौरान नीतीश कुमार ने पूर्व पीएम अटल बिहारी का उदाहरण देते हुए कहा कि एक श्राद्ध अटल बिहारी वाजपेयी जी थे जिनके हम लोग प्रशंसक थे और bjp वाले इस तरह की बोली बोल रहे हैं।
And the national lined up.
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की बाकी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar।